नमस्कार, Uttarakhand Ki Aawaz में आपका स्वागत है। मैं हूँ कैलाश सुयाल और आज हमारे साथ हैं बसपा के वो ब्राह्मण उत्थान महासभा के प्रदेश उपाध्यक्ष हेम भट्ट जी, जो यहाँ से बसपा से के प्रत्याशी हैं। क्या मुद्दे इन लोगों के रहेंगे, किस तरीके से लोगों के पास जा रहे हैं, किस तरीके से रुझान इनको मिल रहा है, हम इनसे जानेंगे। पहले तो भट्ट जी, स्वागत है Uttarakhand Ki Aawaz में आपका।
धन्यवाद सुयाल साहब, आपका हार्दिक आभार, आपने इस लायक समझा।
किस तरीके से लोगों का रिस्पांस मिल रहा है, क्योंकि अभी तक आप प्रदेश में कहीं पर भी नहीं है भाजपा, क्या लग रहा है?
इस बार बसपा के बगैर कोई सरकार नहीं बनेगी और बसपा मजबूती से आ रही है। हमारा गणित है जो सोशल इंजीनियरिंग के तहत बहुजन समाज पार्टी इस रामनगर में पहली बार विधायक बनाने जा रही है और उसकी वजह क्या है कि मेरा समाज मेरे साथ खड़ा है और उसके अलावा जो अनुसूचित जाति का बत्तीस हज़ार वोट है वो जो कम पड़ता था, इस बार वो कॉन्फिडेंस में है और वो पक्का मन बनाए हुआ है। इस बार जय भीम का नारा देने वाले को हम जो है विधानसभा में पहुंचाएँगे और ना तो ये आ, मिशन को आगे भाजपा बढ़ा सकती है, ना काम कर सकती है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी जो झूठ बोल के छियालीस सौ ग्रेड पे की बात इसने करी, तमाम पुलिस वाले, तमाम कर्मचारी, तमाम अधिकारी परेशान हैं, जनता परेशान है। अगर ये चाहते तो यहाँ पे विधायक यहाँ के चाहते तो यहाँ पर उत्तराखंड में, यहाँ कुमाऊं में भी एम्स आ सकता था, रामनगर में भी एम्स आ सकता था। यहाँ की मंडी थी, जो कारोबार यहाँ का था वो सारा छिन गया, मंडी सारी हल्द्वानी चली गई। ये लोगों ने कोई काम नहीं किया इन बीस सालों में, तो इसलिए जो है हमारी बहुजन समाज पार्टी इस बार, कई लोग बहुजन को वोट दे रहे हैं। जो बसपा का कैडर वोट है पंद्रह हज़ार, वो तो पड़ेगा ही, जो मेरा व्यक्तिगत वो निर्दलीय में मुझे पड़ता था वो भी है। और उस बार जो सवर्ण समाज इस रामनगर में अकेला कैंडिडेट पचास हज़ार की आबादी में यहाँ दबा के वोट जो है हेम भट्ट को पड़ रहा है, कहीं बहुजन को पड़ रहा है, कहीं हेम भट्ट को पड़ रहा है। तो ये मेरी जीत का
भट्ट जी, बहुजन समाज पार्टी का उत्तर प्रदेश में भी उतना खासा असर दिखाई नहीं दे रहा है इस बार, तो क्या उत्तराखंड में किस तरीके से आप मानते हैं कि आप यहाँ पर आप बता रहे हैं कि हम लोग सरकार बनाने जा रहे हैं, किन मुद्दों को लेकर आप ये दावा कर रहे हैं?
देखिए, यहाँ पर इस समय आज की तारीख में जो यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी और निर्दलीय लोग आज जो शराब पिला रहे हैं, जो शराब पिला के परसों एक जाटव समाज का ये दलित बस्तियों को बिगाड़ने का काम, बर्बाद करने का काम कर रहे हैं। इन्होंने अगर काम किए होते, अगर ये जनता के बीच में गए होते, इन्होंने सेवा की होती जनता की, तो आज इनको शराब पिलाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। मैंने जनता की सेवा की है, पाँच सौ मैंने यहाँ पर पहलवान तैयार किए, बॉडी बिल्डर तैयार किए, खिलाड़ी तैयार किए, स्पोर्ट्स को मैंने बढ़ावा दिया हमेशा, मैंने हमेशा नशा मुक्ति अभियान चलाया, शराब का मैंने विरोध किया। तो यहाँ पर इस समय जनता परेशान है, महिलाएँ परेशान हैं, घर घर में जो है पेटियाँ बट रही हैं, मोहल्लों मोहल्लों में पेटियाँ बट रही हैं निर्दलीय की और भाजपा के लोगों की। तो इस समय मैदान में कोई नहीं, कांग्रेस का तो कैंडिडेट है ही नहीं यहाँ का, तो वो है बाहर का। तो मैदान में सिर्फ भारतीय जनता पार्टी और हेम भट्ट हैं। हेम भट्ट और भारतीय जनता पार्टी की टक्कर है। निर्दलीय को तो लोग आ, कुछ समझते नहीं है, उनका कोई वजूद तो होता नहीं है, या तो कोई बड़ा ग्लैमर वाला कोई नेता यहाँ है नहीं। तो इसलिए मैं जीतूंगा और स्वस्थ हूँ यहाँ पर। रामनगर की जनता का जो मुझे प्यार मिल रहा है उसमें मेरे को हर धर्म का साथ मिल रहा है। मेरे समाज तो है ही साथ है, लेकिन मेरे को जो ठाकुर समाज का जो प्यार मिल रहा है, उसके अलावा जो सिख समाज ने मुझे पटका पहना करके सम्मानित किया, वो मेरे को बहुत अच्छा लगा। और मेरे को जो है मुस्लिम समाज का पूरे रामनगर में अगर मैं भारतीय जनता पार्टी को हराने का प्रयास कर रहा हूँ तो मुस्लिम समाज भी मेरे साथ खुल के साथ दे रहा है।
ब्राह्मण उत्थान महासभा के आप प्रदेश उपाध्यक्ष भी हैं, तो ब्राह्मणों में किस तरीके से ब्राह्मणों को आप अपनी तरफ साधने की कोशिश कर रहे हैं या ब्राह्मण किस तरीके से किधर का रुख कर रहा है, क्या लगता है आपको?
देखिए, जहाँ तक मेरे ब्राह्मण समाज का सवाल है, ये मैं जाति से उठकर मैंने हमेशा काम किया है। मेरे समाज को मेरी ज़रूरत है, मेरे समाज के लोगों को ठगा गया है, वोट के रूप में इस्तेमाल किया गया है, तो वो उसकी वजह से ही जो है वो समाज इस बार अप, वो हाथी को वोट नहीं दे रहा है, वो हेम भट्ट को वोट दे रहा है, वो अपने भाई को वोट दे रहा है, अपने परिवार का एक सदस्य को वोट दे रहा है। और ये खाली ब्राह्मण समाज ही नहीं दे रहा है, इस बार हर व्यक्ति, हर जाति का व्यक्ति जो है, मतलब कश्यप, कुमार, सैनी, जाटव, राय, सिख, बुक से तमाम लोग मेरे लिए लगे हुए हैं। वो वोट जो दे रहा है जो भारतीय जनता पार्टी को ख़त्म करने जा रही है, वो सारा वोट इधर डाइवर्ट हो रहा है। और जो जो कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी से नाराज़ लोग हैं, जिन्होंने 20 सालों में अपने आप को ठगा सा महसूस किया, क्योंकि चुनाव के समय पे भी शराब पिलाते हैं, चुनाव के समय पे भी लोगों के पास आते हैं, वैसे नहीं आते, क्योंकि हल्द्वानी का कैंडिडेट है यहाँ पर, तो इसलिए लोग जो है मेरे को रामनगर का सभी वर्ग ब्राह्मण के अलावा भी वोट दे रहा है।
आप कांग्रेस की बात करें तो भाजपा से तो सिटिंग एमएलए हैं, तो क्या लगता है भाजपा के वोट किस तरीके से आप कह रहे हैं कि भाजपा का तो आप जिगर ही नहीं कर रहे हैं?
नहीं, भारतीय जनता पार्टी जो है वो जनता गांव में घुसने नहीं दे रही है उन्हें। भारतीय जनता पार्टी के जो गड्ढों को देख रहा हूँ मैं, सड़कों को देख रहा हूँ, जो मालधन की सड़कें हैं, यहाँ तेलीपुरा से लेकर टांडा चिलकिया वाली सड़क है, गलियों मोहल्लों में जाता हूँ तो वहाँ पर कहते हैं भारतीय जनता पार्टी का जो विधायक पाँच साल में आया नहीं है, शकल नहीं दिखाई। भारतीय जनता पार्टी तभी तो शराब बांट रही है। यहाँ पर शराब प्रशासन से मैं निवेदन करूँगा कि वो शराब पर नकेल कसें, क्योंकि शराब से लोग घर, लोगों के घर बर्बाद हो रहे हैं।
क्या मुद्दे हैं आपके? अगर हम रामनगर की बात कर रहे हैं तो रामनगर विधानसभा की बात करें तो क्या क्या मुद्दे हैं आपके, क्यों लोग आपको वोट दें, अपना मत दें?
देखिए, मैंने गारंटी ली है, मैंने ये गारंटी ली है, यहाँ पर रामनगर में जब मैं जीतूंगा तो यहाँ पर सबसे पहले जो नजूल भूमि पर बसे लोग हैं उनको मालिकाना हक दिलाने की लड़ाई मैं विधानसभा में लड़ूंगा। सबसे पहला काम मेरा रहेगा जो 24 वन ग्राम है उनकी मूलभूत सुविधाएं, सड़क, बिजली, पानी, ये तो रहेगा रहेगा, उनको मालिकाना हक दिलाना मेरा पहला काम रहेगा। जो वन गुजर हैं वो परेशान रहते हैं, उनको प्रताड़ित किया जा रहा है, उनको चारा तक नहीं काटने दिया जा रहा है, वो मेरी प्राथमिकता में रहेगी। मालधन के अंदर जो बेरोजगारी छाई हुई है, जो बीस इक्कीस हज़ार की आबादी में आज वहाँ इंडस्ट्री नहीं है, मैं उसको इंडस्ट्री लगाने का काम करूँगा, वो मेरा मूल मूल मुद्दा रहेगा। वहाँ पर मैं स्टेडियम की स्थापना करूँगा, वो मेरा मेन मुद्दा रहेगा। पीरूमदारा को नगर पंचायत की घोषणा कराना, वहाँ पर तमाम बरसातों में पानी भर जाता है घरों में, वो मेरा मेन मुद्दा रहेगा। ये जो है, ये जो केंद्रीय विद्यालय या यहाँ पे मेडिकल कॉलेज की सुविधा नहीं है, ये सब जो विधायक हैं और ये सरकार को फेलियर साबित करता है। और मैं इस पर बात करूँगा, मैं इस अगर मैं जो विधायक बना तो यहाँ पर सबसे पहला काम मेरा नौजवानों को रोज़गार की दिशा में ले जाना होगा।
तो अभी हमारे साथ थे भट्ट जी, जिन्होंने कहा कि मूलभूत सुविधाएं रामनगर में मेडिकल कॉलेज, केंद्रीय विद्यालय और भी कई यहाँ पर जो उन्होंने बताया कि विकास की बातें हैं वो नहीं हो पाई हैं, उनको हम करेंगे और वोटर्स रामनगर का हमारे साथ बहुजन समाज पार्टी के साथ खड़ा है। अब इनका दावा कितना साबित साबित होता है ये आने वाली 10 मार्च को पता लगेगा। रामनगर से अपने साथी रवि कांडपाल के साथ Uttarakhand Ki Aawaz के लिए कैलाश सुयाल की रिपोर्ट।